सबसे पहले दो शब्दों को मैं क्लियरली डिफाइन कर देना चाहता हूं ताकि डिस्कोर्स में कोई कन्फ्यूजन ही ना हूँ ठीक है सबसे पहला आता है अर्थ और फिर है धर्म तो अर्थ शब्द को हम लाइवलिवूड से समझते हैं पैसे से समझते हैं सबस्केरें हम समझते हैं अर्थ शास्त्र क्या दिफाइन करता है कि भूम तो प्राप्त करने का अिगश्यों चिवास इसके लिए जो निरूपन करने करें जो शास्त्र को लिखा गया है उसे हम और शास्तर कहते यह है लाइवलिवूड तो satu-s Значит लेकिन power politics भी जो है वो अर्थ शास्त्र के अंदर आएगा धर्म जो है इसको जब भी मैं explain करता हूं तो आसान भासा में अगर मैं बताना चाहूं पहले तो यह जो शब्द है इस पे बहुत जादा बोज है अपने आपको explain करने की अपने आपको समझाने की कोई भी ऐसा में या हिंदी मेंज की वह इतना spectrum को कवर करता हूं तो धर्म काटा हम में देखा है जो गाडियों का जो वेइंग मशीन होता है ट्रकों का बोलते तो वहां पर लिखा रहा है धर्म काटा मतलब वहां पर है की जो measurement भी हम करेंगे वह फ़त एथिकली हम कर रहे है ठीक है उसम this principle moral principle इस अर्थ से भी घंक को समझते हैं फिर हम कहते हैं कि शक्रिया का यह रह्म है वैद का यह धर्म थैसमहर्य करतावयों से फिस भी ढर्म का अर्ठ निकालते कि जो रिस्पॉनसिबल एक्ट है उस विक्ती को ये करना चाहिए जो उसके प्रतिया में भी हम धर्म से समझत अगर वो एकांटेबल है, अपने कर्टवियों का पालन कर रहा है तो हम कहेंगे कि वो धर्म का पालन कर रहा है माच से नयाय जो हम कहते हैं कि छोटी मचली को बड़ी मचली ना खाए, law of जो फिश है, law of nature है, जंगल राज जो हम कहते हैं तो जंगल राज को अवाइड करने के लिए ये विवस्ता हम लाते हैं। जो राज अतनबर की विवस्ता है। लाव एन्द गवर्णस का मॉडल है। कि कमजोर है उसपे ताकतवर शाशन ना करे। उसको समाप्त ना कर दे। इसको reverse करने के लिए इसको balance करने के लिए reverse तो नहीं कहेंगे balance करने के लिए ही नियाय विवस्था आती है और governance model आता है कि आचारे चाने के को भेद के लिए art of deception के लिए चीजों को थोड़ने murder learning के लिए जाना जाता है तो बाकी जो उनका team part of personality है उसको हमने नहीं देखा ठीक है तो अभी कोई political party जब change करता है इस party सुपरत हम कहते हैं कि अचानक की नीति का यहां प्रयों किया गया है तेकि this is only one subset of subset of many of the principles that चानक क्या आचारे चानक क्या गिए और इंडस्ट उनिवर्सिटी को भी बहुत बहुत धन्यवाद आज के इस सेशन के लिए और अब इसक्रीव थी बीडिए अपकमिंग बुख या अलरडी मैं कहों कि अबलेबल है चानक क्या स्टेलिजेंस इस इस फिरीजेंस और इसमें मैंने चानक क्या को अज़ाइब दर्शाया है अभी तक हम चानक क्या को एकनॉमिस्ट अर्थ शास्त्री जो हम कहते हैं या फिर नीटी स्वरूप में जो हम बात करते हैं कि उन्होंने कई कोट नीतियां सिखाई जैसे उसमें एक है कि सीधे पेड़ को पहले काटा जाता है या फिर साम दाम दंड भेड तो इसकी बात ना करके उन्होंने चंडरगुप्तो मौर्री को क्या ट्रेनिंग दी टू बिकम चक्रवर्ती टू बिकम विजी डिशु आना भारत का संब्राट वो कैसे बनता है और कैसे पूरा एक एंपायर मगद एंपायर राइज करता है उसकी जो पूरी यात्रहें उसकी जो की ट्रेनिंग का एक कलेक्शन ठीक है सो एक विचार आया मेरे मंद में की जो गवर्नेंस मौडल है इंडियन गवर्नेंस मौडल है वह भारत की अपनी क्या रही है ठीक है लब इंशेट नौलिज सिस्टम या आई किस की अगर हम बात करें जो आजकल बात होती है इंडियन सिस्टम या भारतिया नौलिज सिस्टम तो उसमें पर तीन जार साल पहले कैसे गवन हो रही थी सोसाइटी और एक राजा कर निर्मान कैसे हो रहा था जबकि उस समय कोई इलेक्शन प्रॉसेस नहीं था तो यह क्राइटेरिया क्या है ना वह फिर राजा बन रहे हैं तो क् पूरी प्रॉसेस है पूरी जो नीटी है यह अर्थ शास्त्र में बात होती है तो सबसे पहले दो शब्दों को मैं क्लियरली डिफाइन कर देना चाहता हूं ताकि डिस्कॉर्स में कोई कन्फ्यूजर नहीं ना हो ठीक है सबसे पहला आता है अर्थ और फिर है धर्म तो अर आफमी तो मनुश्यों का निवास है उसके लिए जो निरुपन करने के लिए जो शास्त्र को लिखा गया है उसे अर्थ शास्त्र का लेकिन पावर पॉलिटिक्स जो है वह अर्थ शास्त्र के अंदर आएगा ठीक है डर्म जो है इसको जब भी मैं explain करता हूं तो आसान भासा में अगर मैं बताना चाहूं पहले तो यह जो शब्द है इस पे बहुत ज्यादा बोज है अपने आपको explain करने की अपने आपको समझाने की कोई भी ऐसा सब्द नहीं है शंस्कृत में या हिंदी में की वह इतना स्पेक्ट्रम को कवर करता है तो धर्म काटा हमने देखा है जो गाड़ियों का जो वेइंग मशीन होता है ट्रकों का बोलते तो वहां पर लिखा रहा है धर्म काटा मतलब वहां पर है कि जो measurement और कि हम करेंगे वह हम कर रहे कैं तो यह जगा पर हम राइट अससनेस प्रेंसपल मोरल इस अर्थ से भी हम धर्म को स्मझते हैं पर कहता है चत्रिया का यह दitter गल्म है है तो हमकरदाव्यों से भी धर्म का आरप निकालता है कि जो responsible एक्ट है उस वेक्ट को यह करना चाहिए वो उसके प्रति एकाउंटेबल है कि नहीं इसको भी हम धर्म से समझते हैं अगर वह एकाउंटेबल है अपने करतव्यों का पालन कर रहा है तो हम कहेंगे prosperity का जो मूल है वो धर्म है और धर्म का जो मूल है वो अर्थ है अब यह कल्यूग में कुछ ऐसा है कि आधार अर्थ को रखा गया है ठीक है इसमें आधार जो है आप देखिएगा धर्म शब्द का प्रियोग नहीं हो रहा है अलग बात है कि धर्म का जो अर्थ आता है उसमें यह आधारे तो वहां पर फफ्र पैसे को ना समझ करके पावर politics जो प्रवर को पूरा रहा है स्टेट का फैक्टर रहा कि यह सारा भेस बन रहा है किसका धर्म का ठीक है और धर्म जब होगी सोसाइटी में धर्म का जब पालन होगा जहां तो यह जो एक आधार है आप दिखेगा कि धर्ब का जो पालन है वो राजा करवाता है यहां से यह आर्थ निकल के आता है एक सोसाइटी को को गवर्न करना यह राजा के राज उसका सोर्स को रहा है तो इसको कहेंगे ठील घंगल्राज को अबोइड करने के लिए करें कि लिए को समाप्त ना कर दें इसको बैलेंस करने के लिए इसको टो नहीं कहेंगे बैलन्स करने के लिए लिए नियाय विवस्ता आती है और गवर्निस और आता है तो यह इनका पहला आधाद रहा चारिक शार्ण के कहा कि धनानंद को हमको गद्दी से हटाना है उसके नंदवन्ष को कि विद्ध्वंस करना तो उस लिए कर और और को क्यों चुनते हैं एक बच्चे के रूप में क्यों चुनते और उसे घुछ समराट बनाते हैं तो फिर क्या ठ्रेनिंग देते हैं ठीक है तो एक आचारी चानग के psychology हो कह रहे हैं कि मतलब बच्चे कोई आप मॉल्ड कर सकते ट्रेंट कर सकते हैं और उसको हम आज कि वह क्या बनेगा आगे जा करके तो उसको एक्स्प्लेंग किया वह तो परमपरा महीं आ रही थी लेकिन उन्होंने विद्या चतुष्टे में जो हैं हम कहते हैं कि आन्मक्ष की त्रही वारता और दंड नीथी इसको संशिप्त में अगर मैं बताओं तो अगर मैं रिवर्स बात करो जैसे दंड नीथी से प्रारम करो तो हम कहेंगे राजा की शवा वेक्ती की क्या संत की क्या मतिने विचार सुनेता उसे चाहिए तो वह कोई भी पुरानी बात लेके पकड़के नहीं बैठ सकता तो वह जिसे नहीं भी छमा करना चाहिए वह भी छमा करता हुआ प्रतीत होता है जो है अपने परीवार समाज अपनी शक्ति सामने वाले की शक्ति को देख करके किसी को शमा करता है या फिर एक वाच रूत करता हम उसमें कोई सभी को शमा कर रहा है वह वो सिच्वेशन के ऊप्र्यूस है 시 चाहिए दंड नीति का प्रियोग करेगा अपने इंट्यूशन का उसको राजा करेगा ठीक है विवस्ता उससे फॉलो होगी तो दंड नीती जो है वह राजा रिटन नियमों का पालन कर रहा है उसको एक ट्रेणिंग दे जा रही है उसमें ओभी एक हीरे की चोरी और हीरे की चोरी दोनों के सजा अलग होगी लेकिन यह वेल डिफाइंड होगी यह कॉंटेक्स्ट पे और बार बार वह आप उसमें वेरियेशन्स नहीं रख सकते अगर वेरियेशन्स आप रखेंगे तो फिर न्याय आप नहीं करेंगे समान न्याय नहीं कर पाएं ठीक है और यह पालन यह जो दंड नीती है यह का अधार बनता है एक लोगों को एक सेंस ओफ और में लाने के लिए एनार्की ना हो कि एक कोई रून सेंड रेगुलेशन ह जो हमारे सभी पर लागो हुता है इस सब्सक्राइब है जिसको हम तीन वेर्द के रूप में समझते है ठीक है वह धर्म और अधर्म क्या गलत है और क्या सही है उसकी परिवासा डिफाइन करता है अब एक फ्रेमवर्क भी देता यह हमारा एप्रोच क्या होगा जैसे कि तो एक व्यक्ति का चो राइटस है वह सर्वोपरी हो जाता है उसके जो आधिकार है वह उपर हो जाते हैं तो उसके बाद पर परिवार और सोसाइटी और फिर बाकी चीजे उसको फॉलोगादे अगर आध्ये परिपेक्ष में जब देखेंगे कि ग्राम की जबात होगी तो परिवार से उसकी प्रैयरिटी होगी यह रास्ट की बाट होगी तो सी ऐप े मेरू धंड जे का स्पाइन हैं हम उस सेंस में चीजों को देखते हैं और समझते हैं और उसी का इमिटेशन हम यग के सो रूप में हम कहते हैं या फिर हम जन्म लेते हैं तो हम पांच या जो हम कहते हैं कि तीन रिणों के साथ हम जन्म लेते हैं पित्री रिण है रिशी रिण है ठीक है समाज सब्सक्राइब में हम समझ सकते प्रकृति के रूप में सब्सक्राइब कर रहे हैं तो यह जो है मतलब हम बाइब एक डेट के साथ जन्म लेते हैं और उसको चुका करके हम आगे बढ़ेंगे अपने जीवन का निर्वा करें तो इस अप्रोच से आप दिखेगा नियमन कानू उसको फॉलो करेंगा अब उसमें LGBT राइट्स आ जाए तो इसमें अगें वह इंडिविजुल फ्रेमवर्क आजाता है जैसे फैमिली फ्रेमवर्क आएगा तो वहां पर हम देखेंगे कि नहीं फैमिली की क्योंकि प्रारिटी है क्योंकि वह फंडमेंटल यूनिट है तो ल जो वारता है वह बेसिकली ट्रेड को कॉमर्स को अगरिकल्चर को एनिमल हजबंट इन सब को वह गवर्न कर रहा है तो इकोनॉमिक पॉलिसी जो बनेगी वह वारता उसको फॉलो कर रही है अब जो पार्ट है आनिविक्ष की इस पे पूरा अलग से मैं एक चाप्टर दिया ठीक है अब बहुत जगा व्याख्याइं आती है आनिविक्ष की कि सब्र के अर्थ को समझाया जाता है कि चंद्रगुप्त मौरी को यह सिक्षा दी गई लेकिन जब अर्थ शास्त्र देखें हैं तो वहाँ पर आपको पता चलेगा कि वह एकदम अच्छे से अब्जिक्ट लेने की कैपैबिलिटी बढ़ेगी अब यहाँ पर यह क्यों आ रहा है कि सफांग के दर्शन को सप्समीस में आता है कि ओलॉन मस्क ने फिजिक्स में बहुत जादा आगे तक पढ़ाएकि और वह इसका तरक ये देते हैं कि मैंने सब्जक्ट कुसी कि लिया क्युक्कि मु या एक प्रॉब्लम सॉल्विंग एप्रोच मेरी सही हो नए चीज़ों को मैं एक्स्क्लोर कर पाऊं यह मुझे लगा कि फिजिक्स अगर मैं समझ सकता हूं उसकी समझ अगर होगी तो मेरी ट्रेनिंग हो जाएगी ब्रेन की और देन इसको जब समझता है राजा तो एक पराडॉक्स को सॉल्व करता है निया उसे लेना है लेकिन उसके पास होते हैं सलाह का वो हर विशय का हर सब्जेक्ट का expertise उसके पास नहीं होगी टी करने की चीजलों को जोडने की शक्ति है शक्ति ग्या करंए किया सब कहां से जब उसने अपने विष्यों को भी समझे पर थे तो यहाँ के दर्शन विशे को समझाया जा रहा है चलन टारा जर्शन के दर्शन धर्शन शाहसे बहएं ने था दुर्स nbee में की जो पूरी study है evolution है consciousness and matter का जो पूरा understanding के यह पूरा सांके दर्शन से आता है तो ऐसा विशह है जो अध्यात्मिक विशह है इसको इसलिए पढ़ाया जा रहा है क्योंकि बुद्धि की शम्ता सोचने की शम्ता decision लेने की शम्ता बढ़े यहां पर अचारी चानक कहेंगे या वह हम इंफर कर सकते हैं कि जो युद्ध में जिते उसे है और जो स्वैम को जिते उसे महावीर कहते है तो विक्ति अगरे इंद्रिये नहीं यह तो वह राजा के अस्तर पर जाना बहुत कठीन है अगर उसने सेंस और और यह आगे बढ़ता है जहां से मैंने प्रारम किया था कि सुखस्या मुलम धर्मा घर्मस्या मूलम राज्यम राज्यस्या मूलम इंड्रिया जया तो यह जो योग शास्त्र है जो आत्म प्राप्त करने की जो विधा है स्वयम को जीतने की जो तरीके हैं उसकी ट्रेनिंग भी यहां पर आइन विक्षकी के अंदर हो रही है और तीसरा जो विश्या यह बड़ा इंट्रेस्टिंग है जो हम कहते हैं चारवाक दर्शन अब पहले के समय में एक तो बेसिकली चारवाक दर्शन की एक्सपर्ट हमेशा क्यूं होते थे राजदर्बार में या राजा की ट्रेली में क्यूंकि आध्यात्म या भक्ती एक एक जग सामाने विशेय था और ये भी डर था कि कहीं राजा जो है वो राजपार्ट त्याग करके सन्यास के तरफ न बढ़ जाए उसको बैलेंस करने के लिए चारवाक दर्शन का एक्सपर्ट या उस प्रकार का विक्ति उसके साथ हमेशा हो जो उसको भोग विलास और पावर और पॉलिटिक्स और अर्थ शास्त्रित को सर्वपरी रखे इस की बाते उसे याद दिलाता रहें और एक दूसरा एंगल आता है कि जिसमें हम कहते हैं कि भारत का जो राजा होता वो परमात्मा कांश होता है ठीक है तो यहां पर यह बात इसलिए होती है क्योंकि आप दिखेगा जो कंजोर वेक्ति है भारत में उसके उपर जब भी कोई स जेल रहा होता है ठीक है तो यहां पर इस प्रकार से सोचेगा कि कर्म वह सब का अपना-पना फैसला कर पाएगा तो आप नीती का कैसे प्रयोप करोगे तो दंड आपके हाथ में है आपको पालन करवाना है धर्म का पालन करवाना है समाज में तो आपको यह जो पारमार्थिक सकते हैं या जो अधर वर्ल्डी ठींग से इससे थोड़ा रिड़क्शनिस्ट अप्रोच में वापस आ करके आप यही मालनों कि परमात्मा कंच होता है राजा और फिर लुदंद नीति डिसाइट करेगी किसके पाप का क्या किया निया करना है कि सब्क्राइब तो चार्स यह पूरा जो एक ट्रेनिंग बच्पन से यह तीनों सब्जयक्ट सबसे पहला है मतलब कि आनिविक्षती अगर उसे नहीं बताई गई और पहले दंड नीती अगर बता दी जाएगी तो फिर उसका जो वर्ल्ड व्यू है उसका जो फिलोसफी आफ लाइफ है उसको जीवन देखने का नजरिया है वो जब तक हमने बिल्ड नहीं किया है तो दं आनिविक्षती पहला विशह होगा और वह घुरकुल तो जाहिड आये तो वेद की सिक्षा लेगा ही तो वहां से एक क्योंकि वेद हार्ड हो जा रहा है जो धर्म का जो हम कहते सब्जेक की कब कौन चीज़ धर्म होगा कौन सा विशह अधर्म होगा इसकी समझ दर्शन सास की अंडरस्टैंडिंग के बाद ज्यादा क्लियर होता है ठीक है आपको वह वेवस्था करने में तो यह जो ट्रेनिंग है यह त्रई वार्ता दंडनीती आनविक्षी की इन चारो हम कहें विद्या चतुस्टे के माध्यम से राजा चंद्रगुप्त को विजी चंद्रगु कि आपकी देश में और शत्रू के देश में कुछ एक प्रकार के विक्ति है जिन पर आपको बड़ा ध्यान देना है वो आपके लिए भी खतरनाक है और जो शत्रू के लिए खतरनाक है उसको अ अपने साइड में लाकर के चीजों को बहतर धंग से गवर्ण कर सकते हैं चला सकते हैं जो प्लिटिकल या आप कहें प्लिटिक्स को चला सकते तो उसमें वह बहुत अच्छे सक्षाइक्जिंग एक्तम डिसाइफर करते हैं कि एक human psychology में तीन चार प्रकार के ही लोग हैं जो आपके लिए खतर नाक है ठीक है उसमें कहेंगे कि भीत वर्ग लुगध वर्ग और क्रोधी वर्ग यह चार प्रकार की एक टेगरी आ ठीक है उसमें भीत वर्ग जो भय से ग्रसित डरा हुआ है वो डरा हुआ है तो वह आपके अगेंस्ट जा सकता है बहुत आसान भासा मैं मैं कहूं लोभी वर्ग वह इतना लोभी है उसने इतनी लूट कर लिया है उसने की वह उन चीजों को बचाने के लिए वह आपके अगेंस्ट जा सकता है अ Police का जो पूल By तो मतलब भारत के कई उनवसेटिए के प्रोफएसर को दर फिस्ट Blues देते समान मान-सम्मान पुँक्षफर के सब्रेस्ट कुछ देते मान-सम्मान को फिकिंग कि उनके宮 हारत भारत के अगर्ण होते थे तो यह वहां की भाषा इसकी क्विक वेक्ति को समझा नहीं है जाना नहीं है तो ये एक शक्क्तरूनं के ले सकता है कि मानि वर्ग है किसी आपके डिसिजन से जब आप नियाय करते हैं तो अब सभी को खुश नहीं डख सकते तो एक राजा के पर सब्सक्राइब से भी अगर देखे राजधर्म के प्रस्पेक्टिस से भी देखे तो एक ऐसा वर्ग होगा जो नाराज होगा यह होगा आपसे तो कुरुद्ध वर्ग उनकी भी साइकलोजी को समझना उनको समझना और उन्हें कुरोधित नहीं होने देना तो यह पूरा जो पार्ट है यह श शत्रुबोध का एक एक बहुत अच्छा जो अंडरस्टेंडिंग है वह भी आचारे चानक के ने दिया और यह आप मॉडर्ण कंटेक्स में देख सकते कि कैसे एक व्यक्ति नाराग हो जाता है तो फिर वह एंटी हो जाता है कैसे वह वाला व्यक्ति कैसे वह कई योजनाए बनाने लगता है और फिर कह रहा है आचार चानक की बॉर्डर डिस्क्यूट जिसके साथ भी होगा तो चार प्रकार के खत्रे आएंगे समस्याएं आएंगी जिसमें आएगा की एक बाहर है और एक आभ्यांतर है तो आपके देश में उसका रूट होगा उस समस्या का देश ज़रोई हैं उसको नर्चर करने वाले भी आपके देश के ही दो प्रकार हो गया तीसरा उसका रूट बाहर रहे उसको नर्चर करने वाले भारत के लोग या भारत के जो कुछ मतलब वो समू होंगे जो चीज को नर्चर या बढ़हा रहे होगे चार प्रकार के एनीनी भी होता है जब ब्रॉट्र डिस्प्यूट्स अधिक नहीं होना यह जो सुन्जूकी जो बेसिक टेक्नीक फी कि जो चाइना में रहे की डायरेक्ट एक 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 हैट टु हेट वर में इंगेज होने से अच्छा है कि हम प्रॉक्सी वार में अपने आपको इंवाल्ब करें तो यह तरीके हैं ये आचारेचा कि कई हजार साल पहले इस चीज़ों को सिखा रहे हैं और आज के परिपेक्ष में आपको यह समझना होगा जो हम कहते हैं तो यह कहां से आ रही है किसी के साथ आपके डिस्ट्यूट है कि आपको वह वार में आपके साथ इन्वाल्व नहीं है तो वह चीजों को बेसिकली मैनुवर कर रहा है अपने अपने बेनिफिट के अकॉर्डी प्रियोग में ला रहा है तो यह भी आचारे चानक्य की विद्याओं में कि वह कैसे करते हैं तो फैक्टर क्या रहता है मतलब इक पावर्फुल अगर हम कहें कि किंडम है तो उसमें एक विजिशू जो शब्द यह प्रयोग करता है कि बहुत बड़ा पावर्फुल किंग है राजा है समराठ है चक्रवर्ति है तो उसका रख्यार किस वज्य से वह शक्तिशाली होगा ठीक पराक्रमी ओगा तो पहला तो उसमें आ जाता है कि हम कहते हैं जो सकते हैं मीडिया ला सकते हैं जों पेसिक्ले इंफ़र्मेशन वार्फेर की बात करते हैं वह पनेटिव की बात करते यह वाला जो डॉमेंगाए यह ग्य आपका फिस्कल डेफिसिट कितना है आपका बैसिकली एकनॉमिक एसी चल रही है जीडीपी का ग्रोथ कैसा है आपका कितना टाक्स कलेक्ट करते हैं ये बहुत पावर फक्टर में आजाएगा जूसरा हम कहें कि कोशबल तीसरा है विक्रम बला बैसिकली जब भी आप तो ऊट कि भांसा की बात करते हैं या वेलर की बात करते है यह संस आफ हम कहते है तो को को इवन आर्मी को बॉर्डर पर या फिर जो हम कहते हैं तो यह सारा जो एक प्रभुत हाँ है कि इंफ्लएंश इन्फवाव डाल रहा है यह सारा भी एक राजा का बेसिकली एक पार्ट होता है जब वह चक्रवर्थी बन रहा होता है तो ज्ञान बल विक्रम बल पोश बल यह हमने देखा ठीक है इसके वाद हम कहेंगे कि एक और बलाएगा उसमें आएगा कि वह आत्म बल जो हमने योग की बात की वह सेल्फ को कितना कंट्रोल कर सकता है रेस्पॉंसिव कितना है रेक्टिव ना होकर के चीज़ों को कितने बहता डंग से वह समझता है तो आत्म शक्ति इच्छा शक्ति जो एक व्यक्ति की जो अपने अंदर से शक्ति आती है यह चार राजा के मतलब आप समझ दीजिए कि उसके चक्रवर्थी बनने की यात्रा मे आती जो है अगर तील मैं कहूं जो बेसिकली दिखाई देता है ऐसे भी कि अप्लिकेशन आप नियमों को कितने अच्छे से पालन करवा पा रहे हैं एक्जिक्यूट कितना अच्छा से करवा पा रहे हैं कॉंट्रैक्स तो नहीं हो रहे हैं कोर्ट में कहीं कई करोड़ों के से चैकने वह में होती है पावर स्वार्टर के आन के लास अमाट टिंडिस अमात के बेसिकली एड्मिस्टेटर एंड मिनिस्टर्स अमाध को संस्कृतमे या उसकाइप मांत्री का संस्कृत मौन से मन्थी नहीं होगा मंत्री संस्क्री मंत्री होता है और ड्योब्र partnered ने कि पहले वह एक काम कर चुका है तो वह कारण बनता है और सब्सक्राइब यह और मिनिस्टेर्स या क्याबिनेट यह पूरा समुव है यह फिर पावर फैक्टर का कारण बनता है ठीक है जैसे जैसे तो हुआ तो आप देखें कि जो भी बाते कर रहे हैं और आज भी रेलिवेंट है और बलकि आज उस दंग से फॉलो नहीं हो पा रहा है जिस दंग से राज तंट्र में फॉलो हो जाता था ठीक है मोर्णार्क के भी अपने प्रोज और कॉंस हैं लेकिन भारत में कभी आप देखिएगा कि एक पूरा परिवार नहीं चला है बैसिकली राज तंट्र में एक कोई गुरू कोई के लिग क्रुशी आते हैं पिर एक नए राजा की राजगादी पर उसे अस्थापित करते और वह देखते हैं कि वह द्रॉय हो रहा है कि नहीं हो रहा है इसलिए हम कहता है संगोलन बसक्ली उसके ओपर नंदी का है नंदी बना हुआ है तो वह जो धर्म का हम कहते हैं चार पैरे जो नंदी से हम रिपर्जेंट करते तो राजा उसके भी अंदर है ठीक है राजा सबसे सर्वोपरी नहीं तो भारत में वह निरंकुष आशक का जो लाइंगवेज हम यूस करते हैं कि रश्या में ऐसा रेवलूशन हुआ वर्ल्ड मैसा हुआ की जो राजतंत्र है उससे बहतर राड डेमोक्रेसी तो भारत में वैल्यूज डेमोक्रेटिक रही है सिस्टम लेकिन इलेक्शन करना हो करके सेलेक्शन के तुरू हो रहा है और एक बेसिकली इनका अपना संविधान है जिससे चीजों की कॉन्फिक्ट रिजलूशन हो रही है और चीजें का बेसिकली अच्छे ढंक से सुचारों रुप से उसे चलाया जा रहा है तो यह जो परस्पेक्टिव है आचारे चानक्य का कि राजा को कैसे चुनना है राजा की ट्रेडिंग क्या होगी और जब वह न्याए करेगा जब शाशन चलाए तो उसे क्या फॉलो करना है जो शुरुवात में मैंने का कि मत सिन आये हैं मचली बड़ी मचली छोटी मचली को ना खाए यह पहला प्रिंसिपल यही प्रिंसिपल है जो जिसके लिए पूरी यह नियव कानून सरकार गवर्मेंट स्टेट पुलिस यह सब बनी हुई है अग अगर आगर ऐसा होता ही कोई नहीं होता व्यक्ति के व्यक्ति के बीच में कोई समस्याइं नहीं होती है जिसको जरुबर्मी की तो भारत में जो यूगो की अधारना उसमें यह थोड़ासा आप देखेंगे कि यह डिग्रेटेशन होता और कल्यूग में आते आते आप दिखिएगा कि हम कमेटी और सिस्टम की बात करने लगते हैं एक विक्ति आधारित नहीं हो सकता क्योंकि वो जीतिंद्रिय है नहीं है ना वैसे डिसकुशन आता है कि जैसे यूपी के मुक्ष्यमंत्री योगी आदितनाथ जी है तो एक संत मह कैसे आगिया अब दो पक्ष हो सकते हैं कि कारे करने का तरीक अच्छा नहीं है कि कि नों ने यह अच्छा चारे किया है यह अलग दिसक्रिशन लेकिन एक तीसरा जो विश्या आता है कि संयासी कैसे भारत में पॉलिटिक्स में आ गए तो भारत में राजा प्लस रिशी की यह थाधर दी इसलिए राजा भी रिशी पुत्री धेख रहे होते हैं यह तो यह सब साथ में रही चलता है यह पुलर एंड का विशय नहीं है यह अलग अलग विशय नहीं है कि अध्यात्म के बाद जो है वेक्ति सब चीज़ें को छोड़ कर ही चला जाता है यह आत्म बल का विशय ठीक है तो यह एक बिसिकली आप डिफरेंस जब देखते हैं या समाज को आप देखते हैं तो अभी एक जो है यहां पर लोग फिर भी सिविलाइजड है क्योंकि उन्हें अभी तक यह लगता था कि जो पोवर्टी है जो गरीवी है वो क्राइम को जन्म देती और उसके लिए नियम कानून होते हैं ठीक है लेकिन जब भारतिये स्लम को देखते तो देखते हैं कि यह पिर भी सिविल है ना तो यह ऐसी साइटी में कहते हैं कि सोशल शिक्रेटी सोशल कैपिटल बहुत ज़्यादा है और वहां पर लॉइन गवर्नेंस की बहुत स्ट्रिक्ट रिक्वार्मेंट नहीं होती है और यदि आप लॉइन गवर्नेंस से चीजों को सॉल्व करने जाएंगे तो चीज उस लेवल फिल्टर होके अब कोड में नहीं जाता है तो चंडरुप्त के समय में अगर मैं कहूंगा कि उस समय हो रहा है तो पिल्टर आउट होके जा रहा है वीदिन फैमिली विदिन जॉइंट फैमिली विदिन कम्मूनिटी विदिन ग्राम और नियाए हो रहा है क्योंकि पूरे देश का जो इशू है वह नियाए और कानूल और दंड नीती से गवर्न नहीं हो रहा है इस बात को भी समझने की बहुत आवशक्त है जो वेद की सिक्षा त्रही जो सिक्षा उन्होंने दी की जब भी फैमिली और आपकी बात होगी तो इसमें हम इंडिवीजिवल जो फ्रेमवर्क होता है इसमें आप नेचर है कारे करने का नेचर आउटवर्ड नॉलेज को समझने और आत्मबल को समझने स्वैम को समझने का जो वह इन वो इसे पूरा एक ऐसे सोशल कैपिटल का निर्मान करता है जहां पर दंड नीती तो है लेकिन वह बहुत कारगर है क्योंकि चीज़ें बहुत हद तक सेल्फ गवरंड है और ऑटनॉमस बॉडी की तरह काम कर रहा है डी संक्लाइज मॉडल की तरह काम कर रहा है तो यह चानक्याज इंटेलिजेंस डिसप्षन इन चीजों का आचार चानक के प्रयोग कर रहे इसलिए मैच विलिया अफ यह इंडिया है आफ बैसिकली तो यह रियलिस्ट है यह बाते हैं लेकिश के बैक बैक ऑफ दो मैंड बैक में क्या है इसका फांडेशन क्या है क्यों उनकी नीतिया कारगर हो रही है इ एक रनॉरा को माने कॉंटेक्स्ट को माने एक धर्म शास्तु को सब्न हम समभिदान को करें कॉटेक्स घूमेनिटी इंडिविगए तो यह उस समय भी आते तो इसको कैसे रिजॉल्व करें तो वहां पर आचारीचानिक सबसे उपर रख रहें सबसे उपर धरम शास्त्र के उपर भी उन्होंने रखा है तो अर्थ शास्त्र को समझते लेकिन उसका सही वारता शास्त्र कहें तो जादा बेटर होगा अर्थ में कैंड ऑफ संविधान का भी थोड़ा फ्लेवर है वहां पर नियाए रिवस्ता की बात हो रही है समाज की बात हो रही है स्टेट कराप्ति बात हो रही है और राजधर्म के बारे में बात हो रही है तो एक साफ डॉक्यूमेंट र कलेक्शन जिसमें कई सबजेक्ट्स अटील किया गया है थेखाई जो पावर ऑपालिटिक्स के एरांड रिवॉल्व करता है तो यह जो कॉन्फिक्ट्स रिजो़ करेंद दूपसे और अमना जा जाम मेंगे में रहे मैं इन बातों को नहीं मानता हो इनकी बातों में फोड़ी सी सच्चाई आज के परस्पेक्टिव मुझे लग रही है तो इसे मैं अप्लाई करवा सकते हैं इस तरह की भी बाते और एक की फ्रेमबर्क दिये हैं जैसे एक है कि युद्ध के बाद हमें क्या करना चाहिए राजा ने जीत लिया एक टरट दी तो अब क्या कर रहा है तो कहते हैं कि राजा को वहां के देवताओं की और पूजा पध्धती में कोई बदलाव उससे नहीं करना चाहिए वहां जाए तो यह आपको आज के दिखाई देगा तो अम कहेंगे कि आचारीचानक नीतियों का पालन हो रहा है अमाथ्यों को प्रमोट करके आपको मिनिस्टर्घ बनाना है यह आपको सत्रू बोद की समझ जो है कौन आपके सत्रू है जो आवार्ड का भी एक कंसेप्ट है कि इंटरनैश प्रस्पेक्टिव हो सकते हैं क्योंकि यह मानी वर्ग में आते हैं जो मान सम्भान के पीछे गए हैं और फिर उनकी भाषा बोलने लगते हैं तो यह जो पार्ट है यह जो अंडरस्टाइंडिंग है आई तेंग यह आगे भी रिलेट आगे भी इनका रहा रहेगा और आज त रखा है जिसमें साम की बारे में मैंने बात किये मैं जिस्षत्र से आता हूं यह जहारखंट पड़ता है तो यहां पर यह बिहार कई पार्ट रहा तो एक चीज मैंने नोटिस की कि यहां पर जब दो व्यक्ति मिलते हैं तो और वेस्ट इंडिया की बात करो मुंबई की बा सब्सक्राइब करता है वह फ्लाटरी के रूप में भी आपको देख सकता है कि वह तारीफ कर रहा है तो वहां पर कहते हैं कि साम का जो पूरा प्रोसेस अचारे-चानक एक कह रहा है क्योंकि हमारे शित्र के रहे जो तो कहरें कि पहले संबंद बनाया जाता है पहले के बारे में बात करिए अपरे कॉमन विलेजद एंसिस्ट्री के बारे में बात करिए कनेक्शन ढूंड़िये उनके कामों की व्यक्ता करिए कि आप उनके बारे में कितना जानते हैं बहुत बाद में जो हैं मिज़ोल बेनिफिट बताते विए चीजों को और प्रजेक्ट एक्स्क्लेइन करते हैं मृच्वल बेनफिट बताना बहुत आविश्यक होता है ठीक है ताकि जो है उसकी सत्यता उसका जो ठूथ फुलने से वह आपको प्रस्तुत करने में आसा नहीं है तो जो साम है यह एक टूल है यह भी ट्रेनिंग का प्रॉसेस था कि ऐसे समझाये जा जाना जाता है उसको हमने नहीं देखा ठीक है तो अभी कोई पार्टिकल पार्टी जब चेंज करता है इस पार्टी सुपर हम कहते हैं कि यह चानक की नीति का यहां प्रियों किया गया है तो यह चीज़ें में ध्यान दनी के आवश्यक है कि उन छे अजार शुत्रों में ज जो उनकी इस्टेट क्राफ्ट की नॉलेज या राज धर्म जो उन्होंने सिखाया यह पार्ट को भी हम देखें और जाने इसलिए चोटी सी पत्ली सी बुक मैंने लिखी 130 pages की है और only principles metaphysics है उनकी जो परस्पेक्टिव थी कि चारूत मौरिक उन्होंने कैसे train किया इन सारे विश्यों के उपर बात हो अपने पुस्तक और आचारे चानक के विश्यों में जितनी मुझे व्याक्या करनी थी मैंने करती है आज के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्वाद जुड़ने के लिए